दूपते को तिनके का सहारा जी हाँ एक पुरानी कहावत है कि अगर दूपते को तिनके का सहारा मिल जाए तो उसे जिन्देगी मिल जाती है ऐसा ही आँखों को नम और दिल को छू लेने वाला नजारा सहारनपूर रेलवे स्टेशन पर देखने को मिला जहां देश की सरकार ने प्रवासियों की दर्द पीड़ा और उनके घर जाने की जिद को पूरा करती हुए सहारनपूर से बिहार के लिए दो श्रमिक स्पेशल ट्रेन चला कर इंसानियत और फर्द की मिशाल पेश की पंजाब से सैकडो किलोमीटर की जोखिम भरी पैदल यात्रा करती हुए सहारनपूर रेलवी स्टेशन पर सरकार के निर्देश पर जिले के आलाधिकारी उने 1320 यात्रे को ट्रेन में बिठा बिहार के लिए रवाना किया तो जहां प्रवासियों ने सिसक सिसक कर रोना शुरू कर दिया वहीं जिले के आलाधिकारी और रेलवी अधिकारी भी उनके अजीन प्यार को देखकर भाबुक हो गए ट्रेन के चलते ही प्रवासियों ने विदाई का अभिबादन करते हुए हातों को हिला कर नम आखों से विदाई का संकेत देते हुए कहा कि ऐसे प्यार को जो सहारनपूर में मिला है इसे हम कभी नहीं भूल पाएंगे रिपोर्ट भगवत महरा 1325 यात्रियों को बेजा जा रहा है जिस पर लुग कराया और सरकार रुपय कि आप कर्या रोल्प isn't इनकोर यात्रीयों से किसी इंदॉय यहाँ से यहाँ से यहाँ से यह तुरmp मुझफर नगर मोतिहारी होते हुए बतिया जाएगी तो इन जन्पत के जो भी लोग है और आस पास के जन्पत की जूबी यात्री हमारे हैं रादर सामी सबसंग्यास में रुके हुए थे मैं आपको बताना चाहूंगा कि पिछले कुछ दिनों में हर्याना, पंजाब, राजस्तान और हिमाचल प्रदेश से भारी संक्या में बिहार के विशेशकर माइगरेंट लेवरर्स का आवा गमन निरंतर जारी था हमारे शेल्टर रोम जो रादा स्वामी सत्सिंग परिसर है उसमें करीब 4500 के आसपास सिर्फ बिहार के ही माइगरेंट लेवरर्स हैं उनको भेजने के लिए हमने माने मुखमंत्री जी तक संदेश पहुचाया था माने मुखमंत्री जी ने सहर्श रूप से राज्य सरकार के खज्ये पे इन सभी माइगरेंट लेवरर्स को अपने घर तक पहुचाने कर नड़े लिया है उसी के करम में आज पहली जो स्पेशल श्रमिक ट्रेन जो है आज सहर्णपूर से रवाना होने जा रही है इसमें तक्रीवन तेरसो बीस माइगरेंट लेवरर्स हैं जो आज बैठे हैं ये सहर्णपूर से बेतिया तक ट्रेन जाएगी और बीच में सीवान, छप्रा, मुजफरपुर और मोतिहारी ये इन स्टेशन पर भी रुके लिए जितने श्रमिक आए हैं इनको साबून की एक टिटॉल साबून भी दिया गया है इन सबको टूथ पेट ब्रश की विवस्ता दी गई है एक भोजन पैक भोजन भी सरी श्रमिकों के लिए इन सबको प्लब्द कराए गया है रेलवे दवारा एक निश्वल भोजन पुनह आगे रातरी का जो भोजन है वो इन लोगों को प्लब्द कराए जाएगा और मुझ इसके बाद से जियां राजसरकार से हमें छे ट्रेन चलाने के अभी तक अनुमती मिले हैं और इस इनका जो पूरा खर्चा है वह जिलादिकारी सहरनपूर ने आपदा मद से बुक्तान किया है जैसे धारुनतर इस ट्रेन का जो खर्चा है जो सब चीज ले करके लगभग स साड़े साथ लाख रुपया लेलवेस को बुक्तान कर रिया गया है इसी तरह से आगामी कुछ दिनों तक निरंतर ये स्पेशल ट्रेने चलती रहेंगी हम परस्तितियों का आतलन कर रहे हैं कि कितने और लेवरेज हैं उनकी लाइन डिस्ट बन रही है उनके रूटिंग ड लेवरेज हैं जो बिहार के हैं जिनको भी हम सूची बद कर रहे हैं उनको भी हम फेजिस में उनके घर तक पहुंचाने का काम करेंगे